श्री Ramlingeswar ki sachhi kahani हम बताने वाले हैं। हेलो गाइस, वेलकम बैक, मेरे चैनल में स्वागत है। हम इधर आए हैं Mulbagal. Mulbagal की ये जो फेमस मंदिर है आप देख सकते हैं। आप अगर प्लानिंग करते हैं Mulbagal आने के लिए, इधर बहुत सारे जगह घूमने के लिए है। इधर सच्ची कहानी है, balmiki आदेश दिए थे इधर के मंदिर बनाने के लिए।
यह है Avani Hill, जहाँ balmiki ऋषि ने तपस्या किए थे। lab कुश का यही जन्म स्थान है। इधर lab कुश पैदा हुए थे, उनका सारे जो विद्या इधर अध्ययन किए थे, युद्ध इधर ही किए थे, सब कुछ इधर ही उनका हुआ था। ये जो क्षेत्र है इसको laxman क्षेत्र भी कहते हैं। इसका भी एक रीजन है। कहते हैं tretayayug में एक बार क्या हुआ, भगवान laxman ने sitaa maataa को लेके इधर आए थे। उनको जब छोड़ के वापस जा रहे थे तब माता सीता ने उनसे पूछा, आप मुझे छोड़ कर अकेले क्यों जा रहे, इधर क्यों लेके आए थे और मुझे छोड़ कर अकेले क्यों जा रहे? तब laxman ने बोला कि भैया का आदेश है कि आपको हम इधर जंगल में अकेले छोड़ के वापस चले जाएंगे। ये सुन के माता सीता ने मूर्छा गए थे, सेंसलेस हो गए थे। तब वो गर्भवती थे। ये देख के laxman ने उनको पानी की ज़रूरत था, इसलिए वो उनकी तीर से भूमि पर मार के गंगा को बुलाए थे। इसके लिए इधर एक जगह है, उसका नाम है पाताल गंगा। कोई भी सीजन हो इधर ट्वेंटी फोर आवर पानी रहता है। इधर से आप अगर ऊपर जाएंगे आपको जाने आने के लिए बस दो घंटा लगेगा। आप आराम से जाके देख सकते हैं। जो पात्र सामान वो यूज करते थे वो खाना बनाने के लिए, माता सीता और उनका दो बच्चे, सब कुछ उधर मौजूद है। आप आराम से देख सकते हैं। अगर आप स्टोन से उसको मारेंगे तो आपको सिल्वर का आवाज़ आएगा। सब कुछ उधर मौजूद है, आप ज़रूर जाइए, देखेंगे तो मालूम पड़ेगा। ऐसे कुछ कुछ मतलब वेस्ट हो गया है, बहुत साल हो गया, कुछ ख़राब हो गया है, लेकिन अभी भी बहुत सारे मौजूद है। उधर माता सीता और parvati का एक मूल स्थान है, दोनों का मूर्ति एक साथ में है, उसका भी एक रीजन है। जब वो माता सीता ने पूछे थे balmiki से, क्या हम इस जन्म के कभी भगवान Ram से मिल पाएंगे? वो बोले थे हाँ, अगर तुम माता parvati को पूजा करोगे तो तुम फिर से Ram को देख पाओगे। इसके लिए वो पूजा किए थे। इसके लिए दोनों का मूर्ति जो है साथ में इधर है, ऊपर है।
वो ऊपर एक मिट्टी मिलता है, जिस बच्चे को स्टमक पेन होता है, वोमिट होता है, वो मिट्टी लाके दूध में मिला के अगर बच्चे को चखा जाता है वो बच्चा ठीक हो जाता है, ऐसे लोगों का मानना है। वो माता सीता ये सभी यूज करते थे। ऊपर एक जगह है urulugundu, जिसको बच्चा होता है उधर जाके अगर वो पूजा करते हैं उनका बच्चा को कोई प्रॉब्लम नहीं आता। ये जो रामलिंगेश्वर मंदिर है ये Mulbagal में है, Karnatak की kollar डिस्ट्रिक्ट में है। इधर पंच pandab आए थे, उनके नाम पर पांच मंदिर है। baali sugriba का मंदिर है, Ram laxman सबका मंदिर है। लेकिन इधर एक खास बात यही है, हर मंदिर में आपको shib का murti मिलेगा। उन सारे मंदिर में मतलब भगवान shib को अर्पित है। भगवान Ram का नाम है लेकिन murti जो है shib का है। ऐसे ही हर मंदिर में भगवान shib को अर्पित किया गया है। जो laxman का मंदिर है, सबसे बड़ा shib murti shib का लिंग उधर ही है। इधर रामलिंगेश्वर क्यों बोलते हैं? कहते हैं जब भगवान Ram ने अश्वमेध यज्ञ करने के लिए अश्व को छोड़े थे, तब उनका दो बच्चे lab कुश ने उनको बांध के रखे हुए थे। इसका जो मालिक है आएगा और हमसे युद्ध करेगा और अगर जीतेगा तो अश्व लेके वापस जाएगा। मतलब भगवान Ram को वो चैलेंज किए थे। तब एक के बाद एक आए थे, सबको वो परास्त कर लिए थे। उसके बाद लास्ट में Ram आए थे, जब उनके साथ वो युद्ध किए उनके बच्चे के साथ और उनको परास्त कर दिए थे। तब balmiki ने उनको बोले थे अपने पुत्र के साथ युद्ध करना ये अधर्म की बात है, इसके लिए आपको एक शिवलिंग का स्थापन करना पड़ेगा और करके उधर पूजा करना पड़ेगा। तब भगवान Ram ने इधर के शिवलिंग स्थापन किए थे और उसका नाम है रामलिंगेश्वरम।
ये सच्ची घटना पर मतलब आधारित है, सच्चाई है मंदिर में। अगर ज़िंदगी में कभी मौका मिलेगा तो आप ज़रूर आइए और इधर देख के आराम से जाइए। अगर वीडियो में कहीं मैं गलती कर दी हूँ या कुछ गलत बोल दी तो प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिएगा। अगर कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है आप लोग के पास प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। देखिए ये रामलिंगेश्वर का फुल बाउंड्री है, ऊपर जो दिख रहा है वो है Avani बेटा। आप उधर जाएंगे तो माता सीता का मूल स्थान है उधर, आप उधर जाके आराम से देख सकते हैं। उधर से एक घंटा फुल ऊपर जाएंगे तो उनका जो मेमोरी है सब कुछ मौजूद है, आप आराम से जाके देख सकते हैं। ये मंदिर का शिलालिपि देख के मालूम पड़ता है ये 399 ख्रीष्टाब्द में बनाया गया होगा। 1970 में इधर के पुजारी जी थे, उनको प्लानिंग करके बैंगलोर ट्रांसफ़र कर दिया गया। जब वो चले गए, मंदिर के कुछ कर्मचारियों ने मिलके स्मगलर के साथ मंदिर का जो मेन मूर्ति था वो करोड़ करोड़ रुपए था, उसका प्राइस ही वो अष्टधातु में बना होता। उसको मंदिर का कचरा क्लीन करने के लिए एक गाड़ी आता था, वो गाड़ी में नारियल का छिलका, फूल, वो बनाना का छिलका भेजते थे, उसी के साथ वो मंदिर का जो मेन मूर्ति था उसको भेज दिए थे।